अगर आपको भी नसों में ब्लॉकेज है, नसों में बहुत ज्यादा ब्लॉकेज रहता है, आपको हार्ट से जुड़ी समस्याएं हैं, आपको बहुत ज्यादा गैस और acidity बनती है, आपका लिवर बहुत कमजोर है, आपका पाचन तंत्र बहुत कमजोर है, हाथ पैरों में सुन्नपन रहता है, आपको स्किन से जुड़ी बहुत ज्यादा समस्याएं हैं, आपके बाल झड़ रहे हैं, आपको बहुत ज्यादा बदन दर्द रहता है, आपके पूरे शरीर में दर्द रहता है, आपको ब्लड शुगर की समस्या है, आपका ब्लड शुगर लेवल हाई है, आपने जो एच बी वन सी आपने करवाई है वो भी हाई है, आपको कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा है, आपको ऐसी बहुत सी समस्याएं हैं जो आपको काफी समय से परेशान कर रही हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपनी इन सभी समस्याओं को ठीक कर सकते हैं और बिना किसी दवा के ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसकी मदद से आपकी ये सभी समस्याएं जड़ से ठीक हो सकती हैं। अगर आप इसे सही तरीके से फॉलो करेंगे तो ये सभी समस्याएं ठीक हो जाएंगी। चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। सबसे पहले दोस्तों, अगर किसी को हार्ट प्रॉब्लम है, यानी उनका हार्ट बहुत कमजोर है, जिन्हें लगता है कि हार्ट से जुड़ी कोई समस्या हो सकती है, ऐसे लोगों के लिए दालचीनी एक ऐसी चीज है जिसकी मदद से आपके शरीर की ब्लॉक नसें खुल जाएंगी। सांस संबंधी समस्याएं, बार-बार सर्दी, खांसी, एलर्जी जैसी समस्याएं, पाचन तंत्र से जुड़ी समस्याएं, जिन लोगों को अक्सर acidity, गैस की समस्या रहती है, उनका लिवर कमजोर है, उनकी लिवर से जुड़ी समस्याएं ठीक हो जाएंगी। ऐसे लोग जिनको बदन दर्द रहता है, हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, ऐसे सभी लोगों के लिए दालचीनी बहुत असरदार है। तो चलिए इसे थोड़ा विस्तार से समझते हैं। दालचीनी कैसे आपको उपयोग करना चाहिए, दालचीनी कितने दिनों तक आपको उपयोग करना चाहिए, दालचीनी कैसे आपको उपयोग करने चाहिए, ये सभी जानकारी यहां इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ में शेयर करूंगा। और पहले जान लेते हैं कि दालचीनी के कितने सारे बेनिफिट होते हैं। सबसे पहला बेनिफिट दोस्तों, जिनको भी कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ रहता है, यानी कि ऐसे लोग जिनका हाई कोलेस्ट्रॉल रहता है और वो कोलेस्ट्रॉल को कम करना चाहते हैं, कोलेस्ट्रॉल से बहुत ज्यादा परेशान है, उनको हार्ट में ब्लॉकेज होने का डर है, उनकी दबी हुई नसें हैं, उनको लग रहा है कि खुलेंगे नहीं, तो ऐसे सभी लोगों के लिए दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय है। आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा, यानी कि अगर नसें दबी हुई है, उनको ब्लॉकेज की प्रॉब्लम हो रही है, ये ब्लॉकेज हो सकता है, ऐसे सभी लोगों के लिए दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय है जो इस वीडियो में आपको बताऊंगा।
दूसरा दोस्तों, जिनको स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, जिनको बार बार स्किन में खुजली होती है, जिनको बार बार बहुत ज्यादा फंगल इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, रिंग वॉर्म की प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा त्वचा से संबंधित प्रॉब्लम्स जिनको होती हैं, उनके लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय है, जो इस वीडियो में मैं आपको शेयर करने वाला हूं। ऐसे लोग जिनको बहुत ज्यादा हाथ पैर सुन्न होते हैं, जिनको थोड़ा बहुत सोने पर ही उनके हाथ सुन्न हो जाते हैं, उनके पैर सुन्न हो जाते हैं, उनको लगता है कि हमारे हाथ पैरों में बहुत ज्यादा सुन्न हो रहा है, चींटियां चुभ रही हैं, सुइयां जैसी सेंसेशन उनको अगरा रहे हैं, तो ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत इफेक्टिव माना जाता है। ऐसे लोग जिनको शरीर में दर्द रहता है, जिनको सर में दर्द रहता है, बदन में दर्द रहता है, हड्डियों की प्रॉब्लम्स जिनको रहती है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव माना जाता है। ऐसे लोग जिनको शुगर की प्रॉब्लम है, जिनका ब्लड शुगर हाई रहता रहा है, जिनको ब्लड शुगर कम करना है, मेंटेन करके रखना है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय है। ऐसे लोग जिनको एच बी वन सी बढ़ा हुआ है और ज्यादा लंबे समय से उनका कंटिन्यूअसली पॉजिटिव आ रहा है, बढ़ा हुआ आ रहा है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी रामबाण उपाय के जैसा काम करता है, बहुत ही इफेक्टिव है, जिसकी मदद से आप diabetes, ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं। ऐसे मरीज इनको हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जिनको बहुत ज्यादा वीकनेस लगती है, थोड़ा बहुत चलने फिरने पर वो हांफने लगते हैं, उनकी सांसें फूलने लगती हैं, उनको खून की कमी है, शरीर के अंदर बहुत ज्यादा वीकनेस रहती है और हार्ट से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं और उनको लगता है कि उनके हार्ट में कोई बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं है, फियर रहता है, डर रहता है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय होता है। ऐसे लोग जिनको लीवर बहुत ज्यादा कमजोर है, फैट डिपॉजिट हो गया है लीवर की चारों तरफ, जिसे हम फैटी लीवर के नाम से जानते हैं, लीवर के फंक्शंस कमजोर हो गए हैं, लीवर अच्छे से फंक्शंस नहीं कर पा रहा है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव माना जाता है। ऐसे लोग जिनको डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत ज्यादा वीक हो गया है, जिनका खाना सही से नहीं पचता है, जिनको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है, जिनको बहुत ज्यादा कब्ज रहती है, बहुत acidity होती है, पेट फूलता है, जिनको बहुत ज्यादा ऐसी प्रॉब्लम्स रहती हैं जो डाइजेस्टिव की वजह से परेशान रहते हैं, कभी दस्त लग जाते हैं, कभी और कॉन्स्टिपेशन कब्ज हो जाता है, कभी पेट फूल जाता है, कभी पेट में दर्द होता है, कभी खट्टी डकारें आना स्टार्ट हो जाती हैं, कभी acidity बनना स्टार्ट हो जाती है, छाती में जलन होना स्टार्ट हो जाती है, छाती में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। गैस acidity की वजह से ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव तरीका होता है और इन सभी समस्याओं को ठीक करने में दालचीनी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। ऐसे सभी लोग जिनको रेस्पिरेटरी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, यानी कि जिनको बार बार जुकाम खांसी हो जाता है, जिनको बार बार एलर्जी जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं, आंखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, छींक आना स्टार्ट हो जाती है, बलगम बहुत ज्यादा बनता है, जिनकी लंग्स कमजोर हैं, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव और बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अब हम जान लेते हैं दालचीनी की कई सारे फायदे हमने इस वीडियो में समझे, लेकिन अब मैं आपको बताता हूं किस तरीके से आपको दालचीनी का उपयोग करना चाहिए। दालचीनी का उपयोग ज्यादा अगर आप करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे हार्ट में बहुत ज्यादा धड़कन बढ़ सकती है, हार्ट की धड़कन बढ़ जाएगी, बेचैनी बढ़ जाएगी, आपको पसीना आना स्टार्ट हो जाएगा। ऐसी प्रॉब्लम्स भी कई बार मरीज को हो जाती हैं। अगर आप इसका ज्यादा सेवन करेंगे तो सही मात्रा में आपको कितना सेवन करना है दालचीनी आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको आधा कप पानी लेना है। आधा कप पानी को आप हल्का सा गर्म करेंगे और उसे गर्म पानी में आप दो चुटकी आप दालचीनी का पाउडर डाल दीजिएगा और इसे सुबह खाली पेट डेली लीजिएगा। आप देखेंगे आपको एक से दो महीने के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। खाना खाने के कम से कम दो घंटे पहले आपको यह लेना है। आप देखेंगे जितनी सारी प्रॉब्लम्स आपको हो रही है, यह सभी प्रॉब्लम्स धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा दूध के साथ, मेन दूध के साथ में जिनको भी बहुत ज्यादा कैल्शियम की कमी रहती है, जिनको हड्डियों में बहुत ज्यादा दर्द होता है, हड्डियों से कटकट की आवाज आती है, और ऐसे लोग जिनको कैल्शियम की कमी है उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही इफेक्टिव हैं। ऐसे लोग जिनको कैल्शियम शरीर के अंदर बढ़ाना है उनके लिए भी ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। आपको करना क्या है, एक गिलास आपको दूध लेना है, एक गिलास दूध के अंदर आपको ये आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिला देना है। आधा चम्मच दालचीनी पाउडर जब आप मिलाएंगे तो आप देखेंगे इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा और ये कलर जो चेंज हुआ है ये आपको हल्का सा परेशान कर सकता है, क्योंकि इसका टेस्ट जो है थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो जब आप इसका टेस्ट के लिए आप इसके अंदर मिश्री डाल सकते हैं और आपने जो पानी के साथ में लिया था उसके साथ आप एक चम्मच शहद मिला सकते हैं, हनी मिला सकते हैं, जिससे कि आपको टेस्ट में कोई दिक्कत नहीं लगे। तो आप इसके अंदर मिश्री डाल सकते हैं, तो थोड़ा सा मिस्त्री डाल दीजिएगा, जो आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी को भी पूरा करेगा और आपकी अंदर होने वाली सभी समस्याओं को ठीक करेगा। अब मैं आपको बताता हूं लीवर वाले मरीज को कैसे लेना है। ऐसे लोग जिनको लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है उन सभी लोगों को यह शहद के साथ में मिलाकर लेना चाहिए। यानी कि शहद में आप दो चुटकी आप दालचीनी पाउडर मिला लीजिएगा और शहद के साथ आप इसे दिन में तीन से चार बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम को ले सकते हैं, जो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देंगे। दिन में तीन बार आप इसका उपयोग कीजिएगा, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आपकी ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगे।
मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि वीडियो आपको कैसा लगा। मैं फिर मिलता हूं इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।